ये देखिए guys, yummy tasty snack bread के इसमें तीनों चीज़ों का टेस्ट आएगा, ब्रेड पकौड़ों का और बटाटा बड़ा का आएगा टेस्ट। तो चलिए देखते हैं कैसे बने। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देख सकते हैं हमने लिया डेढ़ कटोरी अपना बेसन। नॉर्मली बेसन जो घर में यूज़ करते हैं बस वही बेसन है। इसमें कुछ मसाले हम डालेंगे, जैसे कलर के लिए हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, चिली फ्लेक्स, आप चाहें तो रेड चिली भी डाल सकते हैं, हमने चिली फ्लेक्स डाला हुआ है। और यम्मी टेस्टी बनाएंगे इसको। तो ये देखिए टेस्ट के अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसमें हम डालेंगे चाट मसाला। नमक को बिल्कुल ध्यान रखते हुए डालें, क्योंकि हमें चाट मसाला डालते हैं तो चाट मसाला में भी नमक होता है। तो ये देखिए अच्छे से मिक्सर से मिक्स कर लेंगे ताकि लंच ना पड़े। और ये बीच में गड्ढा बनाते हुए थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका हम एक स्मूथली बैटर बना लेंगे। तो डेढ़ कटोरी पानी लगभग लगा है हमारा। तो ये देखिए हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी का चाहिए बैटर कि देखिए हम अपनी चम्मच से लगा रहे हैं तो चम्मच में एक, एक लेयर बन जा रही है, ठीक है। तो उस लेयर का चाहिए। देखिए अब इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट बेकिंग पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जिसकी वजह से ये फ्लफ़ी और क्रिस्पी बनेगा लंबे समय तक। तो इसको हम ढक करके रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और ये देखिए तब तक चलिए हम फिलिंग के लिए बना लेते हैं। तो ये हमने दो स्पून डाला ऑयल, ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे क्योंकि हमें ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। तो ये हमने डाल दिया ज़ीरा। तो देखिए हम नॉर्मल जो घर में यूज़ होने वाली चीज़ें होती हैं बस वही हम नॉर्मल लेंगे। आप चाहें तो ये देखिए हमने एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट कर लिया था, उसको ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसकी इस इसी समय पर अगर आपके पास करी लीफ हो तो आप करी लीफ भी ऐड कर सकते हैं और इसमें सरसों के दाने भी ऐड कर सकते हैं, जो कि हमने नहीं यूज़ किए हुए हैं। तो देखिए फ्लेम को कर दिया है धीमा और हमने इसमें डाल दिया है धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और ये हमने ऐड कर दिया है हल्दी कलर के लिए। तो ये देखिए इसको हम हल्का हल्का भून लेंगे और फ्लेम ये देखिए हमने डाल दिया इसमें धनिया हरा कटा हुआ ढेर सारा। और अब हमने फ्लेम कर दिया है बंद, क्योंकि हमें ज़्यादा और ज़्यादा आलू को भूनना नहीं है, भूनेंगे तो हमारा आलू गीला हो जाएगा इस वजह से। तो ये देखिए अब हमने चिली फ्लेक्स डाल दिया है इसमें और अब इसमें हम ऐड करेंगे अपने आलू। तो ये देखिए गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है और अब हम मिक्स कर लेंगे। तो उसमें हम नमक डालेंगे अभी स्वाद के अनुसार। तो ये देख सकते हैं गाइस।
ये बहुत यम्मी टेस्टी बनता है। ये स्वाद के अनुसार नमक ऐड किया है हमने। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा अपना चटपटा करने के लिए चाट मसाला। और ये बहुत टेस्टी बनता है ये चाट मसाला, ये बहुत टेस्टी बनता है। इसमें आप बटाटा बड़ा है, ब्रेड रोल है और ब्रेड पकौड़े हैं, इन तीनों का टेस्ट आएगा इसमें। आप जो कि अगर ये बना के खाते हैं तो आप उन सभी को भूल जाएंगे खाना। ये देखिए कुछ ब्रेड की हमने ले ली है स्लाइसें। तो देखिए हमें कैसे काटना है, तो इस तरह से काटना है। हम इसके दो तरीके बताएंगे बनाने के लिए। तो आप देख सकते हैं इस तरह से दो पीस में हम कर लेंगे और इसी तरह से सारे स्लाइस को हम कर कर के रख लेंगे। तो ये देखिए सारे स्लाइस हमारे हो चुके हैं। तो आप देखिए पहला हम कैसे कैसे बनाते हैं, हम बच्चों के लिए बना रहे हैं। एक बात और गाइस, हमने हरी मिर्च का प्रयोग नहीं किया है इसमें। जहाँ पर हम धनिया डालते हैं, हरी धनिया, वहाँ पर आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, मगर बच्चों की वजह से नहीं डाला है, ठीक है। तो ये हम बच्चों के लिए बना रहे हैं। तो देखिए टोमेटो केचप हमने लगा दिया है। इसके ऊपर हम डालेंगे अपना आलू वाला बैटर। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं, थोड़ा चटपटा स्पाइसी बनाना चाहते हैं, तो आप चिली सॉस या फिर शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए दूसरे साइड में भी लगा लेंगे हम टमाटो केचप। और अब हमें देखना है कि आप क्या करना है। ये देखिए अब हमने इस पर चिपका दिया है दूसरी ब्रेड को। तो ये हो गया एक टाइप। जिस तरह से हम बनाएंगे तो इसी तरह से बना के रखेंगे। और अब देखिए हम सेकंड भी कैसे बनाना बनाना बताते हैं। तो ये देखिए हमने टमाटो केचप लगा लिया है थोड़ा सा। इस पर लेंगे हम आलू अपना, तो उसको हम ऐसे ही लगा लेंगे। देख सकते हैं गाइस, ये देखिए इसी तरह से अच्छे से हम इसको भी लगा लेंगे अच्छे से। और अब हम इसको ऐसे ही एज it is रहने देंगे। इसके ऊपर हम दूसरी ब्रेड की स्लाइस नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो इसको हम ऐसे ही रख देंगे। ये बच्चों को तो बहुत पसंद आता है, चाय के साथ बहुत टेस्टी लगता है, बड़े लोग चाय के साथ और बच्चे तो ही ऐसे ही खाते रहेंगे। तो देखिए हमने दोनों टाइप के बना कर के रख लिए हैं, कुछ इस तरह से और कुछ इस तरह से रखे हुए हैं। तो चलिए इनको करते हैं फ्राई। तो ये देखिए अब स्पेशल ट्रिक, हम इसमें बॉयल हुआ तेल दो स्पून हम डाल देंगे अपने बैटर में ऑयल को, जिसकी वजह से एकदम टेस्टी और एकदम क्रिस्पी बन कर के तैयार होंगे ये हमारे। तो ये देखिए हमने मिक्स कर दिया है अपने बैटर में।
दो स्पून ऑयल, हॉट ऑयल था। तो अब हम क्या करेंगे, अपना एक ले लेंगे इस तरह से बेसन में डिप करेंगे और इसको हम क्या करना है, ये देखिए इस तरह से कर देंगे तो जितना एक्स्ट्रा है वो सारा हमारा निकल जाएगा और हम इस तरह से इसको डाल देंगे ऑयल में। एक बात और ध्यान रखें, ऑयल को बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर भी ना रखें और बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पर ना रखें। लो फ्लेम पर रखेंगे तो ऑयल हमारा सोक कर लेगा सारा नाश्ता, और बहुत हाई फ्लेम पर रखेंगे तो अच्छे से क्रिस्पी नहीं होगा। इस वजह से मीडियम रखें तो बहुत अच्छा रह, लग रहेगा। और जो हमने ऑयल ऐड किया था बेसन में, अगर आप उस तरह से करके बनाते हैं ना तो उससे नाश्ता क्रिस्पी, टेस्टी और ऑयल भी बिल्कुल नहीं सोक करेगा। तो ये देखिए इसी तरह से हम बना करके रख लेंगे अलग प्लेट में, टिश्यू पेपर या फिर आप ऐसे ही रख सकते हैं। तो ये देखिए निकाल दिए हैं। तो इसी तरह से हम दूसरे भी सेक लेंगे। जो हम ये देखिए जो दूसरा हमने जिस पर खाली एक तरफ ब्रेड और एक तरफ आलू था उसको भी हम ऐसे ही कोट कर लेंगे। ये देखिए बेसन से, तो जो सैंडविच का भी थोड़ा सा स्वाद आएगा आपका इसमें। तो ये देखिए इस तरह से कर देंगे तो जो एक्स्ट्रा है वो भी निकल जाएगा बेसन। और अब इसको भी हम ऐसे ही सेक लेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस। तो ये देखिए इस तरह से उलटते पलटते हम इनको भी सेक लेंगे। ये देखिए ये हमारी उंगलियों की छाप थोड़ी सी बन गई थी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, संभालते हुए आप डालें। तो ये देखिए इस तरह से निकाल देंगे इसको, इनको भी निकाल लेंगे। तो लगभग सारी ही बना करके हम रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस हमने धनिया हल्की सी बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल दी है, जो कि डेकोरेट कर दिया है, अच्छा लग रहा है इस वजह से। तो आज की हमारी ये रेसिपी तो देख सकते हैं कितना टेस्टी, कितना यम्मी है, बन बनकर तैयार है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे।